देखें अगर आपका तालुक जो है वो वेरहाउस मैनेजमेंट से है डिस्टिबिशन मैनेजमेंट से है या ट्रांस्पोरेशन मैनेजमेंट से है तो आपका इंटरेक्शन जो है वो इन पैलेट्स के साथ जो है वो जरूर हुआ होगा और अगर नहीं भी हुआ तो अनकरीब जो है वो जरूर हो जाएगा पैलेट्स को जो है वो अमूमन जो है वो material की storage और material की movement के लिए जो है वो यूज किया जाता है और पैलेट्स यूज करने का जो main objective है वो यह है कि एक तो आपने जो है वो आपकी hygiene और health and safety के जो standards है या जो protocols है उन्हें जो है वो meet करना है और अपने operations को जो है वो quickly जो है वो perform करना है मिसाल के तोर पे अगर आपके पास जो है वो 40 feet containerized cargo जो है वो offloading के लिए आए और अगरचे तो वो non-pallotized है तो might be आपको जो है 6-7 headcounts की ज़रूत होगी जो के उस container के offloading को जो है वो perform करें और अगर वो ही 40 feet containerized cargo जो है वो palletized है तो you might need one MHD to offload the entire container 4 basic types of pallets जो है वो most common है इंडस्ट्री में और अकसर जो है वो हमें देखने को भी मिलते हैं like wooden pallet, plastic pallet, metal pallet और paper pallet like fiberboard के बने वे pallet अब आप या आपके organization जो है वो कौन सा pallet use करती है या कौन सा pallet use करना चाहती है अगें ये depend करता है आपकी nature of product पे for example के food and beverages जो है means के food and beverages का जो sector है वो mostly wooden और plastic pallet जो है वो यूज करता है और वहीं जो है construction sector जो है वो अकसर हमें जो है वो metal के pallet जो है वो यूज करता है नजर आता है तो अगें ये depend करता है आपकी nature of product पे के आपकी requirement क्या है और उससाब से जो है वो आप pallet चूज करता है